नमस्कार दोस्तों, मैं vinay informer आप सभी को स्वागत करता है। दोस्तों, भारत में जितने भी बैंक है सभी bank special fixed deposit scheme चलाते हैं। आखिर क्यों? वह जानते हैं कि अभी भी अधिकांश लोग फिक्स्ड डिपॉजिट में रुचि रखते हैं और रखना भी चाहिए, क्योंकि फिक्स्ड डिपॉजिट सेफ माना जाता है। लेकिन सवाल अभी भी वही है, बैंक स्पेशल एफडी क्यों चलाता है? नॉर्मल एफडी और स्पेशल एफडी में क्या अंतर है? स्पेशल एफडी से कस्टमर को कितना फायदा होगा? इन सारी बातों पर और भारत के 12 सरकारी बैंकों की special FD rate of interest को जानेंगे। खास करके सीनियर सिटीजन के लिए यह वीडियो फायदेमंद होने वाला है, इसलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। नए यूजर वीडियो को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल बटन को भी दबा दे ताकि जब भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों, बैंक स्पेशल फिक्स्ड डिपॉजिट इसलिए करता है ताकि धन और संपत्ति को बैंक अपने कब्जे में शामिल कर सके, और दूसरा फायदा यह है कि ज़्यादा ब्याज दर दे करके ग्राहक को अपनी ओर आकर्षित करना। ये तो बैंक की बात हो गई। स्पेशल फिक्स्ड डिपॉजिट से जनरल पब्लिक और सीनियर सिटीजन को कितना फायदा होगा, इसे भी एग्जाम्पल से समझते हैं। दोस्तों, 12 सरकारी बैंकों में से मात्र एक ही बैंक है जो सिर्फ 200 डेज की स्पेशल एफडी करता है, जिसका नाम बैंक ऑफ महाराष्ट्र है। मान लीजिए बैंक ऑफ महाराष्ट्र में 200 डेज की स्पेशल एफडी कराते हैं तो इस पर जो ब्याज मिल रहा है जनरल पब्लिक को 7%, वहीं पर सीनियर सिटीजन को 7.50%। यदि 1 लाख रुपए को 200 डेज की स्पेशल फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं तो 7.50% ब्याज दर के हिसाब से 3,794 रुपया ब्याज मिलेगा। कितने दिनों में? मात्र 200 डेज में, यानी 6 महीने 18 दिनों में। अगर 1 लाख को नॉर्मल एफडी कराते हैं तो इस पर जो अभी ब्याज मिल रहा है 181 डेज टू 270 दिनों के लिए, वह है जनरल पब्लिक को 6%, मतलब कि 1.50% स्पेशल एफडी से कम रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर एफडी करानी है तो स्पेशल एफडी क्यों न कराएं जिस पर ज़्यादा ब्याज दर मिलता हो। दोस्तों, 300 दिनों की स्पेशल एफडी मात्र दो ही सरकारी बैंक करता है, इंडियन बैंक और पंजाब नेशनल बैंक। 300 डेज की स्पेशल एफडी पर अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है जनरल पब्लिक को 7.05%, सीनियर सिटीजन को 7.55%। अगर 1 लाख रुपए की 300 डेज यानी 9 महीना 26 दिनों के लिए स्पेशल एफडी कराते हैं तो सीनियर सिटीजन को 5,929 रुपया ब्याज के रूप में फायदा होगा, जो कि नॉर्मल एफडी पर सीनियर सिटीजन के लिए 271 दिनों से 2099 दिनों की एफडी पर PNB bank 6.75% rate of interest दे रहा है। यहाँ पर 0.80% रेट ऑफ इंटरेस्ट में फायदा हो रहा है। दोस्तों, तीसरी स्पेशल एफडी 399 दिनों की होती है, जिसको बैंक ऑफ बड़ौदा और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में होता है। इस पर फिलहाल जनरल पब्लिक को bank of Baroda 7.15%, Union Bank of India 7.25% rate of interest दे रहा है। सीनियर सिटीजन को 399 डेज की स्पेशल FD पर bank of Baroda 7.65%, Union Bank of India 7.75% rate of interest दे रहा है। चौथी स्पेशल FD 400 days की होती है। इस FD को bank of Maharashtra, Indian Bank, Punjab National Bank, State Bank of India में किया जाता है। 400 डेज की FD पर अभी rate of interest Indian Bank, Punjab National Bank general public को 7.25%, सीनियर सिटीजन को 7.75% मिल रहा है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र में जनरल पब्लिक को 6.75%, सीनियर सिटीजन को 7.25% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। वहीं पर सबसे बड़ी bank State Bank of India 400 days की स्पेशल FD पर जनरल पब्लिक को 7.10%, सीनियर सिटीजन को 7.60% रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है। इस FD में अगर आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो 7.75% के हिसाब से कुल 8,624 रुपया ब्याज का फायदा होगा। दोस्तों, इतनी बारीकी से कोई भी नहीं बताएगा। बड़ी मेहनत करके सभी बैंकों की इंफॉर्मेशन आपके लिए लाता रहता हूं। दोस्तों, चार सरकारी बैंक 444 डेज की स्पेशल FD करता है। Canara Bank, Central Bank of India, Indian Overseas Bank, Punjab and Sind Bank. लेकिन सभी बैंकों का अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट है। Central Bank of India, Indian Overseas Bank 444 days की FD पर जनरल पब्लिक को 7.10%, सीनियर सिटीजन को 7.60% रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है। केनरा बैंक जनरल पब्लिक को 7.25%, सीनियर सिटीजन को 7.75% रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है। पंजाब एंड सिंध बैंक में जनरल पब्लिक को 7.40%, सीनियर सिटीजन को 7.90% रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है। 1 लाख रुपए की 444 डेज की स्पेशल FD कराने पर 7.75% के हिसाब से 9,227 रुपया ब्याज का फायदा होगा। दोस्तों, वीडियो के एंड में मात्र एक सरकारी बैंक है जो 555 डेज की स्पेशल FD करता है, वह है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। अगर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में 555 डेज की स्पेशल FD कराते हैं तो जनरल पब्लिक को 7.25%, सीनियर सिटीजन को 7.75% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। अगर इस बैंक में सीनियर सिटीजन 1 लाख की FD कराते हैं तो 7.75% के हिसाब से 12,475 रुपया ब्याज का फायदा होगा। तो दोस्तों, इसी के साथ वीडियो को समाप्त करता हूं। मेरा इन्फॉर्मेशन वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें। अगर अच्छा लगा तो लाइक करके सब्सक्राइब कर लें। अपने दोस्तों को भी शेयर भी कर सकते हैं। रखिए अपना ख्याल, धन्यवाद।